हेलो दोस्तों, मैं हूं Vaibhav Sharma और आज नर्चर क्लासेस के थ्रू हम देखेंगे NCERT बेस्ड जो भी हमारे एम, पांच mcq geography के डिस्कस करते हैं डेली। तो आज हमारा 15 लेक्चर है, तो हम देखते हैं आज mcq। तो चलिए, पहला mcq हमारा जो है, पहला क्वेश्चन है वो ये है कि when it is the IST, इसका मतलब होता है Indian Standard Time at Allahabad in India, the time at Greenwich London will be. मतलब ये कह रहा है कि when it is noon IST, जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है, एट अलाहाबाद, कह रहा है कि इलाहाबाद में अगर दोपहर के 12 बजे हैं, कितने, दोपहर के 12 बजे हुए हैं, तो कह रहा है कि उस टाइम ग्रीनविच, जो ग्रीनिच है लंदन में, जहां से क्या है, ग्रीनिच से आपकी प्राइम मेरिडियन जाती है, प्राइम मेरिडियन जाती है, जिसे हम कहते हैं यामोत्तर, I think Hindi में ऐसे ही कुछ कहते हैं उसको। तो इसको आपको बताना है कि अगर इलाहाबाद में आपके 12 बजे हैं दिन के, तो ग्रीनिच लंदन में उस टाइम क्या समय हो। तो अगर आपने लॉन्गिट्यूड के बारे में पढ़ा है अच्छे से, टाइम जोन जो जिसके बारे में पढ़ा है कि टाइम जोन कैसे डिसाइड होता है, तो आप इस क्वेश्चन को कर ले जाएंगे। वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को अटेंड करने की खुद से कोशिश कीजिए। हम देखते हैं फिलहाल चार ऑप्शन है हमारे पास। पहला ऑप्शन है हमारे पास जो, तो पहले ऑप्शन में कहा गया है मिडनाइट, दूसरे ऑप्शन में कहा गया सेवन थर्टी आवर सेवन, और तीसरे में छह बज के तीस मिनट का टाइम दिया गया, और चौथे में नन ऑफ एबव, इनमें से कोई नहीं होगा। तो चलिए पहले तो हम देखते हैं कि हमारा क्या है ये क्वेश्चन का आंसर। फिलहाल तो ये जो आपको दिख रही है ये, ये zero degree, zero degree longitude है। क्या है, लॉन्गिट्यूड है, जिसे देशांतर बोलते हैं हिंदी में। और इस जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड ये पास कहां से होती है, ये पास होती है ग्रीनिच, ये कहां है, ये लंदन में है। और यहीं से टाइम जोन डिसाइड होते हैं बाकी कंट्री के। तो अगर इधर जाएंगे ईस्ट में अगर हम जाएंगे तो आपका टाइम जोन, अब इंडिया तो हमारा ईस्ट में ही आता है, और इधर इसके जाएंगे तो टाइम जोन अलग। अब जीरो डिग्री से अगर इसे बेस मान लिया गया है तो जीरो डिग्री से अगर हम ईस्ट की तरफ जाएंगे तो जो टाइम जोन होगा वो इस प्राइम मेरिडियन से कितना होगा, कुछ आगे होगा। जैसे हमारा इंडिया का जो टाइम जोन ये है, ये कितना है, ये इलाहाबाद मिर्जापुर से निकलती है, इलाहाबाद से ही पास होती है यहाँ पे, और ये कितना है, 82 डिग्री एंड 5 मिनट।
ईस्ट। किससे है? ईस्ट लोकेशन इसलिए है क्योंकि ये प्राइम मेरिडियन के ईस्ट में है, इसलिए ईस्ट लोकेशन दिया गया है इसको। तो ये क्या है, हमारा इंडिया का जो टाइम जोन है ये प्राइम मेरिडियन के टाइम जोन से क्या है, ग्रीनविच से कितना है, साढ़े पांच घंटे आगे होता है, साढ़े पांच घंटे आगे है। अगर सोचो कि ग्रीनविच में अगर सोचो ट्वेल्व ओ क्लॉक है, दोपहर के बारह बजे हुए हैं, तो इंडिया में उस टाइम क्या समय होगा? अगर ये लंदन का टाइम है, लंदन का टाइम है तो इंडिया में उस टाइम क्या होगा, इंडिया में साढ़े पांच बजे होंगे, साढ़े पांच घंटे आगे हैं मुझसे, तो इंडिया में ये टाइम होगा यहाँ पे। तो वही अब यहाँ पे जस्ट रिवर्स कर दिया एक टाइप का, यहाँ पे कहा कि इलाहाबाद में इस टाइम क्या है, क्वेश्चन में हमारे क्या है, ये क्वेश्चन में यही पूछा गया कि noon I S T Indian standard time at Allahabad in India, तो time at Greenwich London will be, London में कितना होगा। तो देखो इंडिया में नून है, मतलब कह दिया आफ्टरनून बारह, आफ्टरनून नहीं है, बारह बजा हुआ है। अब बारह बजा हुआ है तो पांच घंटे पीछे चले जाओ तो लंदन का टाइम, ग्रीनविच का टाइम हमें पता लग जाएगा। तो हम पांच घंटे पीछे अगर जाएं तो बारह से पांच घंटे पीछे जाएंगे कितना होगा, साढ़े छह समथिंग। ये हमारा कहाँ का टाइम होगा, ये लंदन का टाइम होगा। तो ऑप्शन में हमारा क्या बनेगा, ऑप्शन में हमारा सी ऑप्शन बनेगा कि लंदन का ग्रीनिच टाइम पूछा है तो लंदन का हम साढ़े पांच घंटे पीछे चले जाएंगे। अब बारह से साढ़े पांच घंटे पीछे जाएंगे तो आपका कितना आएगा, साढ़े छह, सिक्स थर्टी, इतना बज रहा होगा लंदन में आपके उस टाइम, सुबह होगी। मतलब लंदन में उस टाइम ग्रीनिच में क्या होगा, ग्रीनिच में उस टाइम मॉर्निंग होगी, सनराइज हो रहा होगा। तो उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। तो चलिए हम दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं। और दूसरा क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि which of the following type of soil, इनमें से कौन सी सॉइल है, चार टाइप दिए गए हैं सॉइल के और पूछा गया है इनमें से किस टाइप की सॉइल है are mostly confined to river basin, जो ज्यादातर आपको रिवर बेसिन में पाई जाती है, and coastal plain of the India. और इंडिया के जो कोस्टल प्लेन है, ये इंडिया का क्या है, ये इंडिया का कोस्टल प्लेन है, यहाँ पे आपकी ये कोस्टल प्लेन पे पाई जाती है, यहाँ पे भी आपकी क्या पाई जाती है, ये सॉइल पाई जाती है। बाकी इंडिया के बाकी पार्ट्स में भी ये रिवर जहां जहां पे है वहां पे रिवर बेसिन में भी पाई जाती है। रिवर बेसिन आपको हम बता चुके हैं कई बार कि ये मेन रिवर है और इसकी ट्रिब्यूटरीज भी हैं। अब इसकी ट्रिब्यूटरी और मेन रिवर का ये पूरा जो वाटर कैरी जो जोन है इसको ही क्या कहते हैं, इसको ही रिवर बेसिन कहते हैं। अब वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को अटेंड करने की कोशिश कीजिए। अगर आपने सॉइल के बारे में पढ़ा है कि भारत में कितने टाइप की सॉइल है, कौन-कौन सी सॉइल है, तो आप अच्छे से इस क्वेश्चन को अटेंड कर ले जाएंगे। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके पास। एक है आपका एलुवाइल सॉइल, जिसे हम कहते हैं जलोढ़ मिट्टी।
जलोढ़ मिट्टी। और दूसरा है आपका ब्लैक सॉइल, जिसे रेगुर मिट्टी भी कहते हैं, काली मृदा। और तीसरा आपका लेटराइट सॉइल, जिसे लेटराइट सॉइल ही कहते हैं, लेटराइट मृदा भी कहते हैं। और तीसरा आपका रेड सॉइल, जिसे लाल मृदा कहते हैं। तो चलिए वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद से अटेंड करने की कोशिश कीजिए। इसके बाद हम देखते हैं, चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं भारत में कितने टाइप की मृदाएं पाई जाती हैं। तो भारत में ये आठ टाइप की मृदाएं हैं। कितने टाइप की? एट टाइप आपकी भारत में सॉइल पाई जाती हैं। बाकी ये नाम दिए गए हैं, छह तो यहाँ दी गई, दो ये और है। तो फिलहाल हम ये देखते हैं भारत में जो एट टाइप की सॉइल्स हैं, तो सबसे ज्यादा जो सॉइल है वो कौन सी है? एलुवियल सॉइल। एलुवियल, जो एलुवियल सॉइल है वो भारत में सबसे ज्यादा है, अप्रॉक्स 43%। ये देखो, ये वाला जो पार्ट दिख रहा है आपको, ये पूरा एलुवियल सॉइल है। ये देखो, ये ब्रह्मपुत्र बेसिन है पूरा, ये गंगेटिक प्लेन है पूरा, और ये आपकी जो कोस्टल एरिया में भी आपको दिख रही है। तो यही तो आपका आंसर था, यही आपसे पूछा गया था। जो आपके रिवर बेसिन में और आपके कोस्टल प्लेन में पाई जाती है वो कौन सी सॉइल है, तो आपका आंसर तो आ गया, आपका आंसर है जलोढ़ मिट्टी, एलुवियल सॉइल आपका आंसर है। तो फिलहाल बाकी मृदाओं को भी देख लेते हैं। बाकी मृदाएं क्या हैं? आपकी ब्लैक सॉइल है। अब ब्लैक सॉइल आपकी कहाँ पाई जाती है? ब्लैक सॉइल ज्यादातर आपकी पाई जाती है, ये देखो, ये डेक्कन प्लेट्यू है ना, जो ये डेक्कन प्लेट्यू है, यहाँ पर आपकी ब्लैक सॉइल ज्यादातर पाई जाती है। और ये कहाँ से बनती है? जब भी ज्वालामुखी जो विस्फोट हुए थे उससे जो भी लावा निकली थी, ठंडी हुई, इसके बाद फिर उसका फर्दर इरोजन हुआ, मतलब वीदरिंग हुई, इरोजन हुआ, ये इसके बाद ये जो आपकी सॉइल बनी ब्लैक सॉइल मिल बनी है। इसको अदर नाम रेगुर सॉइल भी कहते हैं, रेगुर सॉइल भी कहते हैं। और अगर इसकी प्रॉपर्टी को देखें तो ये जो ड्राई सीजन में क्या होती है, इसमें क्रैक पड़ जाते हैं। और जब वेट सीजन होता है, जब मतलब नमी होती है, और नमी में ये क्या होती है, स्टिकी हो जाती है। स्टिकी मतलब होती है, मतलब चिपचिपा, एकदम चिपचिपाहट आ जाती है, इसमें चिपकने लगती है। और ये यहाँ पे सबसे ज्यादा किसकी कल्टीवेशन होती है? कॉटन कल्टीवेशन सबसे ज्यादा मिलती है। सबसे ज्यादा ब्लैक सॉइल आपको मिलेगी कहाँ? महाराष्ट्र में। गुजरात में कम मिलती है, लेकिन गुजरात में कॉटन कल्टीवेशन सबसे ज्यादा होता है। चलिए, तो ब्लैक सॉइल के बारे में पता लग गया। अब एक सॉइल आपकी और दो सॉइल और हैं। एक तो लेटराइट सॉइल है। लेटराइट सॉइल देखें तो ये देखो, ये जो वेस्टर्न कोस्टल एरिया पे जो आपकी सॉइल पाई जाती है, ये क्या है? ये आपकी लेटराइट सॉइल है, ये आपकी लेटराइट सॉइल है। लेटराइट सॉइल क्या होती है? ये आपकी एक कंक्रीट टाइप की बड़ी बड़ी होती है। इसमें लीचिंग देख, लीचिंग की प्रोसेस देखने को मिलती है। लीचिंग मतलब क्या होता है, जब बारिश होती है तो जो भी मिनरल्स एंड न्यूट्रिएंट होते हैं वो सारे बारिश के साथ नीचे चले जाते हैं, तो ये एक टाइप की अनफर्टाइल होती है, अनुपजाऊ होती है, अन उपजाऊ या अनफर्टाइल सॉइल होती है। और इसमें काजू वाजू की खेती बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। वहीं तीसरी रेड सॉइल की बात करें तो रेड सॉइल की क्या है, रेड सॉइल ये आपको रेड सॉइल दूसरे नंबर पे भारत में जो आती है वो आपकी रेड सॉइल देखने को मिलती है। सेकंड नंबर पे जो forty five, twenty five percent something, something पाई जाती है रेड सॉइल। और यहाँ पे रेड सॉइल में ये रेड क्यों होती है, रेड होने का रीजन है क्योंकि इसमें क्या है, इसमें आयरन की, आयरन पाया जाता है। आयरन की वो, ए, मतलब क्वांटिटी होने की वजह से इसमें क्या है, प्रेजेंस होने की वजह से ये रेड कलर की दिखती है। और ये यहाँ पे आपकी टोबैको की खेती होती है। टोबैको मतलब जो आपकी तंबाकू है, तंबाकू की खेती देखने को मिलती है रेड सॉइल में। ज़्यादातर आपको आंध्र प्रदेश यहाँ पे मिलेगी। ये पूरा क्षेत्र आपका रेड सॉइल है। ये माउंटेनियस सॉइल है आपकी, और ये आपकी एरिड सॉइल है जिसे आप आपकी थार डेजर्ट में मिलती है। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें समझ में आई होगी। तो आपका जो क्वेश्चन था कि सॉइल पूछी गई थी, soil are mostly confined to river basin, आपकी रिवर बेसिन और कोस्टल प्लेन पाई जाती है। तो आपने उम्मीद करता हूँ आंसर सही मारा होगा, एलुवियल सॉइल आपकी जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, which of the following drainage system fall into Bay of Bengal. पूछा गया इनमें से कौन सा ड्रेनेज सिस्टम है जो आपका बे ऑफ बंगाल में गिरता है। देखो आपकी रिवर्स हैं, भारत का ये कोस्टल प्लेन है, जो भी कोस्टल एरिया है ये सेवन थाउजेंड कुछ समथिंग है, ठीक है, वो फिफ्टीन, अ, कुछ है। तो कोस्टल प्लेन पे अगर हम देखें तो कुछ रिवर्स हैं वो आपकी इधर आपकी क्या है, इधर आपकी बे ऑफ बंगाल है, बे ऑफ बंगाल है, और इधर आपका अरेबियन सी है। अब इसमें क्वेश्चन में यही कह रहा है ड्रेनेज सिस्टम मतलब होता है कि नदियां कुछ फ्लो होके जाती हैं, और कुछ ये कह रहा है कि वो हमें एक पैटर्न बताना, तीन तीन नदियों का पैटर्न है, वो हमें पैटर्न बताना जो बे ऑफ बंगाल में, बंगाल की खाड़ी में गिरती जाके नदियां, और वो हमें नदियां बतानी है। <clears throat> तो अगर आपको ड्रेनेज सिस्टम रिवर्स के बारे में पता होगा तो आप उम्मीद करता हूं कि आप इस क्वेश्चन को अटेंड अच्छे से कर ले जाएंगे। तो चलिए, नहीं पता है उसके लिए हम बैठे हुए हैं, हम करवाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वैसे अपने आप से क्वेश्चन को अटेंड करने की कोशिश कीजिए, अटेंड कीजिए और देखिए क्या उसका आंसर बनता है। तो ये वाला जो रीजन है।
खंबा। तो देखिए पहला ऑप्शन आपको दिया गया गंगा, ब्रह्मपुत्र एंड गोदावरी। जो गंगा रिवर की अगर हम बात करें तो गंगा रिवर क्या होती है, हम्म, ये आपका मैप दिया गया है। अगर हम गंगा रिवर की बात करें तो गंगा रिवर आपकी उत्तराखंड से निकलती है। उत्तराखंड से निकल के ये क्या होती है, ये गैंगेटिक प्लेन में 2525 किलोमीटर चल के ये आपकी यहाँ जाके इसके बाद यहाँ पे बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। ये आपका है बे ऑफ बंगाल, ऑफ बंगाल, और ये आपका अरेबियन सी। ये तो देखो गंगा उत्तराखंड से निकली, गंगोत्री से निकली, बाकी जब रिवर पढ़ाएंगे देखेंगे सतोपंथ से गंगोत्री निकलती है, फिर अलकनंदा देवप्रयाग में आती हैं, देवप्रयाग में दोनों मिलती हैं, तब यहाँ से बनती है आपकी गंगा। और गंगा बन के फिर ये क्या करती है, आगे जाती है उत्तराखंड में। उत्तराखंड का सबसे ज्यादा ये ट्रेवल करती है यूपी में। उत्तराखंड में ये मतलब ये पूरा ट्रेवलिंग इसका 2525 किलोमीटर, इंडिया में सबसे ज्यादा ट्रेवलिंग जो लॉन्गेस्ट रिवर है वो गंगा है। और ये यूपी में उत्तराखंड से ये आती है, यूपी में हरिद्वार में सबसे पहले ये, अ, जमीन पे आती है, पहाड़ी क्षेत्र से जमीन पे सबसे पहले प्लेन एरिया में हरिद्वार में आती है। और हरिद्वार के बाद ये फिर यूपी में घुसती है, यूपी के बाद फिर ये छत्तीसगढ़, बिहार, बिहार के बाद झारखंड, छत्तीसगढ़, इसके बाद वेस्ट बंगाल में घुसने के बाद फिर ये आपकी बांग्लादेश में जाती है, जिसका नाम भागीरथी हो जाता है। फिर ये भागीरथी यहाँ पे ये है, और यहाँ पे दो रिवर मिलती हैं, एक तो भागीरथी है, भागीरथी, एक अलकनंदा, अलकनंदा नंदा। अब ये दोनों रिवर जब देवप्रयाग में मिलती हैं तो आपकी गंगा का फॉर्मेशन होता है। तो ये तो गंगा आपकी कहाँ गिरी जाके, हमारा क्वेश्चन ये था। अभी टॉपिक बहुत बड़ा है, किसी दिन पढ़ाएंगे इसको, लेकिन फिलहाल अभी हम क्वेश्चन पे फोकस करते हैं। तो क्वेश्चन का, क्वेश्चन की डिमांड ये है कि कह रहा है कि पहले तो गंगा, गंगा आपकी यहाँ गिर गई आके, दूसरी आपकी यहाँ से तिब्बत से सांगपो रिवर निकलती है, जब ये ब-, यहाँ पे एंटर करती है अरुणाचल प्रदेश, जब ये असम में एंटर करती है तो इसका नाम ब्रह्मपुत्र हो जाता है। और ब्रह्मपुत्र होने के बाद फिर ये एंटर करती है बांग्लादेश में, और बांग्लादेश में इसका नाम हो जाता है जमुना, और ये फिर मिलती है, इससे पद्मा बनती है, इसके बाद फिर ये गिरती है। तो मतलब ब्रह्मपुत्र भी आपकी क्या है, आपकी बे ऑफ बंगाल में गिर रही है। गोदावरी की बात करें तो गोदावरी क्या है, त्र्यंबकेश्वर नासिक में, महाराष्ट्र में नासिक है, नासिक के पास एक जगह है त्र्यंबकेश्वर, वहां से निकलती है। महाराष्ट्र के बाद ये नदी ते-, तेलंगाना, तेलंगाना के बाद ये फिर छ-, हल्का सा छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बाद में फिर ये उड़ीसा, उड़ीसा के बाद में ये राजमुद्री के पास अपना जाके अपना डेल्टा बना देती है और ये बे बंगाल में गिरती है, जिसका नाम है गोदावरी, गोदावरी। और ये आपकी गंगा, और ये आपकी हो गई।
ब्रह्मपुत्र। तो ये तो तीन नदियां, ये अब बे ऑफ बंगाल की बात की तो आंसर तो आपका निकल आया। अब इसको अगर एलिमिनेशन मेथड से करना चाहेंगे तो कैसे करेंगे? ये तो आपका मतलब पहले ही आंसर हो गया कि आपका जो ड्रेनेज सिस्टम है बंगाल, बे ऑफ बंगाल में गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी तीनों रिवर आपकी बे इसमें गिरती है। अगर हम, हमको ये ऑप्शन नहीं पता, फिलहाल हम कोशिश कर रहे हैं तो हम बी से अटेंड करने की कोशिश कर रहे हैं। एक दो नदी हमें नर्मदा पता है, नर्मदा की बात करते हैं तो नर्मदा नदी की अगर हम बात करें तो नर्मदा नदी क्या होती है, ये आपकी यहाँ से निकलती है और ये निकलती है अमरकंटक के पहाड़, ये यहाँ से, और इसके बाद ये ऐसे जाके महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, और ये जाके ये आपकी बे ऑफ खंबात है, gulf of Khambhat, sorry bay नहीं है गल्फ है, ये आपकी गल्फ ऑफ खंबात है, खंबात। अब इसमें गिरती है जाके, मतलब ये अरेबियन सी में गिरती है। अगर हम देखें तो हमारा यहाँ से ये तो ऑप्शन होगा ही नहीं, क्योंकि हम बे बंगाल की बात करें, नर्मदा तो पहले ही अरेबियन सी में गिर गई जाके, तो ये भी नहीं होगी। वहीं नर्मदा इसमें भी है तो ये भी नहीं होगी। वहीं हम देखें गंगा तो है, लेकिन हम महानदी भी, हम बेतवा की बात करें, बेतवा तो यमुना में गिरती जाके है, तो ये तो किसी हाल में नहीं होगी। बेतवा क्या है, यमुना में गिरती है, यमुना से उसमें गिरती है, तो ये भी नहीं होगी। फिलहाल हम इनको देख लेते हैं। तो हम बात करते हैं नर्मदा, ये नर्मदा है और नर्मदा के साथ में कृष्णा कावेरी है, तो ये आपकी यहाँ से कृष्णा निकलती है और यहाँ पे गिरती है, फिर नीचे आपकी कावेरी निकलती है, कावेरी यहाँ पे गिरती जाके, ठीक है। तो ये आपकी नदियां बे ऑफ बंगाल में गिरती हैं, लेकिन इसमें दूसरे वाले ऑप्शन में दो नदियां बे ऑफ बंगाल में गिरती हैं, एक नहीं गिरती है, तो इसलिए ऑप्शन नहीं होगा, क्योंकि तीनों नदियां पूछी हैं कौन सी drainage system fall into the Bay of Bengal. Luni river की बात करें तो लूनी रिवर क्या है, लूनी रिवर यहाँ से आती है, इसके बाद ये आके खंबात में गिर जाती है, ये राजस्थान से निकलती है, ठीक है, और गुजरात में जाके खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। वहीं हम बात करें किसकी, तापी रिवर की, तो Tapi river just Narmada river, ये कौन सी आपकी नर्मदा, और नर्मदा रिवर के जस्ट नीचे से आपकी निकलती तापी, ये भी खंबात की खाड़ी में गिरती जाके है, मतलब ये तापी रिवर है, तो ये भी आपका ऑप्शन नहीं है, तो ये तो कट ही गया। तीसरा भी महानदी की बात करें तो महानदी आपकी जो है, महानदी यहाँ से निकलती है, यहाँ से निकलती है और इसके पास ये ऐसे डंडकारा प्लेटू ये होते हुए उड़ीसा में कटक के पास अपना डेल्टा बनाती है महानदी, इसे कहते हैं महानदी।
तो ये बे ऑफ बंगाल में गिरती है। तो ऑप्शन आपको यहीं से समझ में आ गया, तीन तो ऑप्शन कट गए। पहला ऑप्शन आपका आंसर का हो गया गंगा ब्रह्मपुत्र एंड गोदावरी, जिसका drainage system fall into the Bay of Bengal. बाकी आपकी अरेबियन सी में गिरती है, नर्मदा अरेबियन सी में गिरती है, लूनी अरेबियन सी में गिरती है, ये तीनों अरेबियन सी में गिरती हैं। ये तीनों किसमें गिरती हैं? ये तीनों अरेबियन सी में गिरती हैं। महानदी आपकी यहाँ गिरती है, गंगा आपकी। अब बेतवा की बात कर लें तो बेतवा आपकी यहाँ पे, ये इसकी लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी यमुना है, तो यहाँ से बेतवा निकलती है, बेतवा इसमें गिरती जाती है। तो चलिए उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन समझ में आया होगा और थोड़ा नदियों का पैटर्न भी समझ में आया होगा। किसी दिन लेक्चर लेंगे तो हम देखेंगे सारी इंडिया की जितनी भी नदियां हैं उनके बारे में देखेंगे और वर्ल्ड की नदियों पे भी हम डिस्कशन करेंगे जो इम्पोर्टेंट है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, which of the which one which one the following condition is not. देखो यहाँ पे क्या पूछा, not, not favourable for the formation of delta. इसमें कह रहा है ये चार कंडीशन आपको दी गई हैं, ए बी और सी और डी। इन चार कंडीशन में से एक कंडीशन नहीं है जो डेल्टा के फॉर्मेशन में बिल्कुल ही काम नहीं आती है, जो डेल्टा के फॉर्मेशन के लिए फेवरेबल है ही नहीं, कंडीशन ही नहीं है कि जिसकी वजह से डेल्टा बनता है। अब डेल्टा क्या होता है उस चीज को देखो, उस चीज को देखना पड़ेगा। फिलहाल तो ये चार ऑप्शन है, इन चार ऑप्शन को देखते हैं। पहला ऑप्शन कह रहा है active vertical and the lateral erosion in the lower course of river. देखो एक तो अपर कोर्स होता है जहां से रिवर निकलती है, सोर्स पॉइंट जहां से रिवर निकलती है। अब जब रिवर जहां से निकलती है वो अपर कोर्स होता है। ये कौन सा होता है? ये आपका अपर कोर्स होता है जहां से रिवर निकलती है। जैसी रिवर निकल के प्लेन एरिया में आती है, पहाड़ों से रिवर निकलती है। अब पहाड़ों से रिवर निकल के प्लेन एरिया में आती है। अब प्लेन एरिया में आके रिवर क्या होती है? प्लेन एरिया में आके रिवर धीरे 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 ये समुद्र के पास पहुंचती है। जैसे ये समझ लो ये सी है, अब सी के पास पहुंचती है तो ये आपका हो गया लोअर, लोअर कोर्स सी के पास, और ये वाला बीच वाला हो गया आपका मिडिल कोर्स, मिडिल कोर्स। तो यहां पर यही पूछा गया है कि आपका अपर कोर्स, अब पहले वाले में बात कर रहा है कि एक्टिव वर्टिकल, वर्टिकल मतलब एकदम ऊपर से नीचे आना, active vertical and lateral erosion, erosion मतलब अपने साथ अपरदन, जिसे बोलते हैं अपरदन, और अपने साथ जो नदियां होती हैं वो मिट्टी को काट के ले जाती हैं। अपरदन का मतलब होता है जब नदी चल फ्लो कर रही होती है तो अपने साथ क्या होती है, मिट्टी जो भी चीजें होती हैं, सिल्ट होता है, वो काट काट के पहाड़ों से लाती है, मैदानी क्षेत्र में ले आती है, तो उसको इरोजन कहते हैं, अपरदन कहते हैं। तो ये पहला ऑप्शन हो गया। दूसरा ऑप्शन है कि coast should be preferably टाइडलेस, मतलब जो कॉस्ट, कॉस्टल एरिया होता है, ये वाला कॉस्ट होते हैं जो इसके जो कॉस्ट, नदी के जो कॉस्ट होते हैं, हम्म, नहीं नहीं कॉस्ट शुड बी, हाँ टाइडलेस, यहाँ पे टाइड नहीं होते हैं। टाइड्स मतलब जो ज्वार भाटा आप कहते हैं, ज्वार भाटा। और तीसरे ऑप्शन में कह रहा है sea adjoining the delta should be shallow, जो आपका समुद्र है वो एडजॉइन करता है the delta should be shallow. यहाँ पे डेल्टा आपका एकदम कैसा होता है, सैलो टाइप का होता है, उथला हुआ होता है, इसलिए। और चौथा आपका ऑप्शन बनता है देयर डेल्टा जहाँ पे सी को ज्वाइन करता है, जैसे नदी जहाँ पे सी को ज्वाइन करती है, जैसे ये है सी आपका, और नदी आके यहाँ पे ज्वाइन कर रही है। अब जहाँ पे नदी ज्वाइन कर रही है तो कह रहा है वहां पे सैलो एकदम उथला होगा, उथला सी, तो ये सी ऑप्शन में बोला गया। और, अ, कॉस्ट एरिया बता रहा है जहां पे डेल्टा बनता है वहां पे आपका टाइडलेस होगा, वहां पे आपके ज्वार भाटा नहीं आ रहे होंगे, ये सारी कंडीशन नहीं मिलेंगी। और चौथे में कह रहा है there should be no strong current running at right angle to the river mouth, मतलब यहाँ पे कोई स्ट्रॉन्ग करंट नहीं होंगी, धाराएं नहीं होंगी जो समुद्र से आ रही होंगी राइट एंगल पर एकदम, मतलब जैसे ये नदी बह रही है और ये समुद्र से एकदम धारा आई इसको यहाँ पे स्ट्राइक कर रही है, ऐसी कोई फेवर कंडीशन नहीं होगी वहां पे रिवर के माउथ पर। रिवर का माउथ कहाँ पे है, जहां पे रिवर कहाँ पे सी में या ओशियन में मर्ज होती है। तो ये चार कंडीशन है। तो सबसे पहले हम देखते हैं डेल्टा क्या होता है। तो चलिए वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन अटेंड करने की कोशिश कीजिए, फिलहाल आंसर तो हम देख ही लिया आपने। तो देखो ये मेडिटेरेनियन सी है, हमने नाइल रिवर का हमने एग्जांपल लिया है, ये नाइल रिवर है हमारी, और नाइल रिवर ये दुनिया की सबसे लंबी रिवर है और ये आके इजिप्ट में आती है और इजिप्ट में आके अपना डेल्टा। सबसे पहले तो हम देखते हैं डेल्टा क्या होता है। अगर हम डेल्टा की बात करें तो जब रिवर अपने लास्ट स्टेज पे आती है, लोअर कोर्स पे आती है, लोअर कोर्स पे रिवर आके कई सारी ट्रिब्यूटरी में डिवाइड हो जाती है, कई सारी मतलब शाखाओं में क्या होती है, डिवाइड हो जाती है और इसके बाद सी में मर्ज हो जाती है। अब ये शाखाओं में डिवाइड होने का रीजन क्या है कि ऐसे करके ये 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 फॉर्म पैटर्न क्यों बन जाता है। ये पैटर्न जैसे गंगा, गंगा रिवर है, ब्रह्मपुत्र के साथ मिलके वहां मिलती है तो वो भी सुंदरवन डेल्टा बनाती है। तो ये डेल्टा क्यों मिला? देखो रिवर क्या होती है, मैदानी क्षेत्र से जब रिवर आती है तो रिवर अपने साथ इरोजन करती है, और इरोजन मतलब अपने साथ मिट्टी काट के लाती है, बहुत सारा सिल्ट काट के लाती है। और जब वो पहाड़ी ए-, एरिया से सिल्ट लाती है, धीरे धीरे वो प्लेन एरिया में आती है तो प्लेन एरिया में वो सिल्ट डिपॉजिट होता जाता है, और जैसे जैसे लास्ट लोअर कोस्ट तक आते आते वो सिल्ट इतना हो जाता है रिवर में कि वो डिपॉजिट हो जाता है। तो ये जो गैप दिख रहा है यहाँ पे वो सिल्ट डिपॉजिट हो जाता है, और फिर पानी तो फ्लो होना ही है, फिर पानी अपना इधर उधर जगह ढूंढता है। अब पानी जब जगह जैसे मिलती है फिर वो ऐसे करके पानी का फ्लो होने लगता है। अब ये ग्रीन ग्रीन जितना दिख रहा है ये सारा सिल्ट है, और ये वाली फिर नदियों का पानी ऐसे ट्रिब्यूटरी में फ्लो होने लगता है, और सारा ट्रिब्यूटरी में फ्लो होके सीधा सी में मर्ज, ओशियन या सी में क्या होता है, फॉल डाउन हो जाता है, गिर जाता है, मर्ज हो जाता है। तो इसी को जो ये पैटर्न बनता है, क्योंकि सिल्ट के कारण से ये पैटर्न बनता है, क्योंकि नदी अपने साथ बहुत सारा सिल्ट लाती है, तो जो पैटर्न बनता है उसको ही डेल्टा कहते हैं। उम्मीद करता हूँ डेल्टा समझ में आ गया। अब देखो हमारे जो हमारा क्वेश्चन था, अब क्वेश्चन का हमारा पूछा नॉट फेवरेबल कंडीशन है डेल्टा ना बनने की। तो देखो हमने ये तो देखा डेल्टा ना बनने की फेवरेबल कंडीशन कौन सी होगी, active vertical and lateral erosion. देखो हम पहले बी देखें, coast should be favourable tideless. अब यहाँ पे कॉस्ट क्या होगा, डेल्टा जहाँ पे बनेगा वहां पे कॉस्ट टाइडलेस होता है, कोई टाइड वाइड नहीं आते वहां पर, क्योंकि वहां पर बहुत सारा सेल्ट होता है और वहां पर वेजिटेशन भी बहुत होती है। वेजिटेशन जैसे आपको मैंग्रोव मिलेंगे, मैंग्रोव, मैंग्रोव के वेजिटेशन मिलेगी, जो टाइड वाइड को ये इनकी जो इंटेंस जो स्पीड होती है उनको सबको कम कर देते हैं। तो ये आपको कोस्टल क्या मिलेंगे, टाइडलेस मिलेंगे। तो पहला ऑप्शन तो सही है, फेवरेबल कंडीशन ऑफ डेल्टा है, नॉट पूछा गया आपसे, तो पहला तो आपका सही है, तो ये तो नहीं ऑप्शन में होगा, लेकिन फिलहाल डेल्टा के फॉर्मेशन में फेवरेबल है। Sea adjoining the delta shallow. अब देखो जहां पर नदी डेल्टा से मिलती है वहां पर अपने साथ सिल्ट लाके डिपॉजिट कर दी, ये ग्रीन वाला गैपिंग वाला पार्ट सिल्ट है पूरा। अब सिल्ट डिपॉजिट कर देगी, वो सिल्ट सारा कहाँ ओशियन में ड्रॉप करेगी, सारा सिल्ट ओशियन में डालेगी, तो वहां पे तो उथला वैसे भी हो जाएगा, सैलो हो जाएगा। अब वहां पे जब सैलो हो जाएगा तो ये भी फेवरेबल कंडीशन है डेल्टा के साथ, तो ये भी आंसर में नहीं होगा क्योंकि आंसर में नॉट पूछा गया है, ठीक है, ध्यान रखना है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन चौथा कह रहा है there should be no strong current running at the right angle to the river mouth. अब देखो यहाँ पर कोई भी स्ट्रॉन्ग करंट ऐसी नहीं आ रही है जो इसको राइट एंगल पर सीधा स्ट्राइक कर रही हो, तो ये भी एक favourable, favourable formation of delta condition है। अगर नहीं है तो हमारा आंसर, अब देखो एलिमिनेशन से यहीं से निकल आया, हमारा आंसर क्या हो जाएगा ए, क्योंकि हमें नॉट पूछा है, नॉट इस चीज को देखे रहना क्वेश्चन करते वक्त, इस चीज को सर्कल कर लेना क्या क्या पूछा गया आपसे, नहीं तो आप सही समझ के एक लगाएंगे आंसर गलत हो सकता है आपका। तो देखो यहाँ कह रहा active vertically and lateral erosion, ठीक है, इरोजन तो होता है, नदी अपने साथ आती है तो भाई साथ साइड साइड से मिट्टियां काट के लाती है मिट्टी को। Erosion in the lower course, अब यहीं पे देखो की पॉइंट है लोअर कोर्स, ये होता तो है बट लोअर कोर्स में ना होकर ये अपर कोर्स में होता है। कहाँ होता है बेटा? अपर कोर्स में होता है। अपर कोर्स मतलब अभी हमने आपको अच्छे से समझाया कि जब नदी माउंटेन से जाती है ना तो ऊपर से एकदम स्पीड से फुल फ्लो हो रही होती है, तो वो अपर कोर्स होता है। तो वहां पर एकदम वर्टिकल इसकी जो जब नदी आती है तो अपने आप मिट्टी इरोजन करती है, तो यहाँ पे ऐसी टाइप की घाटी भी बन जाती है, वैली टाइप की, वी शेप की वैली। और जैसे जैसे मैदानी क्षेत्र में आती है ये शेप चेंज होता रहता है वैली का, यू शेप हो जाता है और धीरे धीरे डेल्टा के पास ये शेप ऐसा हो जाता है। तो ठीक है, यहाँ पे लोअर कोर्स ना होके आपका क्या होगा, अपर कोर्स होगा। तो यही हमारा आंसर है, नॉट डेल्टा की फेवरेबल कंडीशन नहीं है। तो उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, लास्ट क्वेश्चन हमारा ये है, arrange the following islands of Japan. Japan के आइलैंड्स हैं जिनको नॉर्थ टू साउथ लगाना है आपको। अब देखो जापान क्या है, एक चैन ऑफ आइलैंड है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन वीडियो को पॉज कीजिए और क्वेश्चन को खुद से अटेंड करने की कोशिश कीजिए। उम्मीद करता हूं आपका सही होगा। फिलहाल तो हम देखते हैं कि हमारा आंसर क्या होगा। तो चलिए हम देखते हैं मैप पे। अब मैप पे सबसे पहले देखते हैं, ये है हमारा प्यारा भारत, ये रहा। अब इंडिया के अगर हम ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट पार्ट में चलें तो आपको ये थोड़ा आगे चल के ये अगर जूम करें तो ये आपको मिलेगा जापान, ये दिख रहा है जापान, तो ये जापान मिलेगा। तो जापान की अगर हम कंडीशन को, वो लोकेशन को देखें तो जापान कई एक आपको देखो ये जापान क्या है, आपको एक आइलैंड की चैन है पूरी, और इसको क्या कहते हैं, इस चैन को ही कहते हैं आर्किपेलागो। जब बहुत सारे आइलैंड्स मिलके, एक छोटे-छोटे आइलैंड्स मिलके एक कंट्री या कुछ एक मतलब ग्रुप बनाते, वो बनाते हैं, तो उनको कहते हैं, अब छोटे-छोटे आइलैंड्स की चैन को, तो इसको ही कहते हैं आर्किपेलागो। अब जापान की लोकेशन भी देख ली आपने, जापान किधर है, देखो ये हमारा भारत है, ये हमारा भारत से अगर हम नॉर्थ ईस्ट की तरफ चलेंगे और तो ये पूरा पैसिफिक ओशियन मिलेगा, और पैसिफिक ओशियन में रिंग ऑफ फायर में आता है आपका जापान। ये पूरा रिंग ऑफ फायर है, मतलब यहाँ पे टेक्टो, दो टेक्टोनिक जो प्लेट्स हैं वो आपस में मिलती हैं, ठीक है, पैसिफिक और यूरेशियन प्लेट यहाँ पे आपको मिलेगी। अब जापान के इधर आपको वेस्ट में मिलेगा सी ऑफ जापान, और इधर आपका पैसिफिक सी है। ये क्यूरिल आइलैंड है, छोटे-छोटे ये, ये देखो मैप बेस्ड क्वेश्चन है ये। ये छोटे छोटे आइलैंड है, ये रशिया और जापान के भी डिस्प्यूटेड एरिया है। ये आपके, ये क्या है, ये आपके क्यूरिल आइलैंड है, ठीक है। अब हमारा क्वेश्चन ये था कि होकाइडो, होन्शू, शोकू, शिकोकू और क्यूशू, नॉर्थ टू ईस्ट लगाने हैं। अब लोकेशन हमारी देखो, अब आपने जापान को अच्छे से देख लिया, ठीक है। तो चलिए हम अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा क्वेश्चन की डिमांड क्या है, हमारा क्वेश्चन ये है कि आपको बताना है आइलैंड ऑफ जापान जो नॉर्थ टू साउथ है। तो चलिए, तो देखिए सबसे पहले हम नॉर्थ में देखें तो हमारा क्या, होकाइडो आइलैंड। जापान चार आइलैंड्स में बटा हुआ है। जापान जो आपका है, जापान वो फोर आइलैंड से, बड़े बड़े जो आइलैंड है, मेजर आइलैंड है, उन फोर मेजर आइलैंड से मिलके बना है। तो नॉर्थ में जो जापान के आइलैंड है उसे कहते हैं होकाइडो आइलैंड, और ठीक उसके नीचे आएंगे होन्शू आइलैंड मिलेगा। होन्शू आइलैंड पे ही जापान की कैपिटल है, और जापान की कैपिटल क्या है, टोक्यो। होन्शू आइलैंड पे, यहाँ पे है कहीं पे, यहाँ पे कैपिटल है होन्शू आइलैंड पे। कोस्टल एक सिटी है ये होन्शू आइलैंड पे। और सबसे बड़ा आइलैंड भी जापान का आपको दिख रहा होगा, लार्जेस्ट, सबसे बड़ा आइलैंड, लार्ज आइलैंड है ऑफ जापान का होन्शू आइलैंड। होन्शू के जस्ट नीचे जाएंगे तो आपको साउथ में मिलेगा शिकोकू, ये ग्रीन वाला पार्ट आपको शिकोकू आइलैंड मिलेगा। और लास्ट में आप जाएंगे क्यूशू आइलैंड मिलेगा जो सबसे छोटा है। तो ये देखिए, शिकोकू सबसे छोटा है, क्यूशू लास्ट उससे बड़ा है। तो ऑर्डर में ऐसे भी प्लेस करने को आ सकता है, ठीक है। तो ये आप देख रहे हैं, ये आपकी कैपिटल है, मतलब ये जापान की कैपिटल यहाँ पे है, सॉरी ये है टोक्यो, ये टोक्यो कैपिटल है जापान की। माउंट फ्यूजियामा सबसे ज्यादा वोल्केनिक एरप्शन होते हैं यहाँ पे, ये भी यहाँ पे है, ठीक है। तो चलिए उम्मीद करता हूँ अब क्वेश्चन को अटेंड करने की कोशिश कीजिए। देखिए तो होन्शू सबसे पहले तो नहीं है, तो ये दोनों ऑप्शन कट जाएंगे। हमको पता होकाइडो है, तो दोनों ऑप्शन में होकाइडो है, होकाइडो के बाद होन्शू है, ठीक है, फिफ्टी फिफ्टी खेलेंगे। इसके बाद कह रहा है क्यूशू, आपको अगर पता है क्यूशू सबसे लास्ट में, शिकोकू बाद में पहले है, तो ये भी ऑप्शन ना होके आपका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कि होकाइडो, होन्शू और शिकोकू। एक बार मैप पे अच्छे से देख लो, तो ये आपके आइलैंड है, ये होकाइडो है, ये होन्शू है, ये शिकोकू है, ये क्यूशू है, चार आइलैंड है। और ये आइलैंड की चैन है, और आइलैंड की चैन को ही क्या कहते हैं, आर्किपेलागो। आइलैंड की चैन को आर्किपेलागो कहते हैं। तो ये आपके थे पांच क्वेश्चन जो आज हमने सॉल्व करने की कोशिश की, NCERT बेस्ड थे, जिसमें एक हमारा map based, world map based भी क्वेश्चन था। और इस वीडियो की जो आपको लिंक है और पीडीएफ है आपको इस TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिएगा। तो इसी नोट पे हम अपने वीडियो को फिनिश करते हैं। God bless you all and जय हिंद।